हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते होंगे अच्छे होंगे। आज मैं आप लोग को जो है कुछ जो इस समय परेशानी चल रही है, <clears throat> ज़्यादातर पेज इंडेक्स नहीं हो रहे हैं, तो क्या कारण हो सकते हैं कि पेज इंडेक्स नहीं होते हैं? तो पेज इंडेक्स ना होने के कारण जो है आज मैं कुछ चर्चा करूंगा कि जो उसमें समस्याएं आती हैं वो क्या-क्या हो सकती हैं। तो चलिए पहले कुछ प्रॉब्लम्स पे बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे आपकी जानते हैं, आपको मिलता है कि पेज is not index, आपको मिलता है कि page in not index, crawled currently not index. अब दोस्तों क्राउड जैसे गूगल के जो बोट्स होते हैं वो आपके पेज को तो क्रॉल कर लेते हैं, लेकिन उसको इंडेक्स नहीं कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों <clears throat> दूसरी प्रॉब्लम आपको आती है duplicate without user, selected canonical. ये दोनों ही प्रॉब्लम दोस्तों पे मैं चर्चा करूंगा। तो दोनों पे क्या है कि दोनों स्थिति में भी आपको मिलने देखने को मिलेगा कि पेज is not index. अब पेज जो है आपका इंडेक्स नहीं हुआ, तो आप करते क्या हो? आप करते ये हो कि तुरंत आप जाते हो गूगल सर्च कंसोल में, और सर्च कंसोल में जाने के बाद आप तुरंत इंस्पेक्शन टूल का इस्तेमाल करते हो, यानी कि उस यूआरएल को आप डालते हो उसमें, और डालने के बाद जैसे ही आप डालते हो तो आपको क्या दिखाई देता है, ऑन गूगल, ये आपको उसमें दिखाई देता है कि ये यूआरएल जो है वो गूगल में ऑन नहीं है। फिर आप क्या करते हो, फिर आप इंडेक्सिंग का रिक्वेस्ट भेजते हो और उसे टेस्ट लाइव कर देते हो, सारा काम कर देते हो। फिर आपको लास्ट में दिखाई क्या देता है कि URL is available to Google. ये दोस्तों आपको दिखाई देता है, लेकिन नीचे कुछ चीज़ लिखा मिलता है, पेज कैन बी इंडेक्स। दोस्तों ये सारी बात थी। अब आप जब नीचे उस पर एरो पर क्लिक करते हो तो आपको एक प्रॉब्लम दिखाई देती है, URL will be index only if certain condition. है। तो यहाँ पर दोस्तों एक अंडरलाइन मिलता है, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ दिखाई देगा। आगे लिखा मिलेगा दोस्तों, does a valid result mean that my page will be in. दोस्तों इसका मतलब है कि क्या मेरा जो पेज है वो वैलिड है और इसे इंडेक्स किया जा सकता है? तो दोस्तों नहीं। अगर जो आपने जैसे लाइव टेस्ट किया है यू आर एल्स का, तो इससे केवल आपका क्या होगा कि जो गूगल बोट्स है उनको एक्सेस मिल सकता है कि आप तक वो पेज, आपके पेज तक वो पहुंच सके। इसकी कोई गारंटी नहीं है कि ये आपके पेज को इंडेक्स कर लेगा। इसकी गारंटी के लिए दोस्तों कुछ बिंदु हैं, इन पर आपको ध्यान देना होगा। तो जैसे आपने लाइव टेस्ट पहले टेस्ट कर लिया तो ज़रूरी नहीं कि आपका पेज इंडेक्स हो। अब इसके लिए आपको कुछ बिंदुओं को पालन करना होगा। जैसे यहाँ पे देखिए दोस्तों दिया है कि page can not be subject any manual action and legal issue, यानी आपका जो पेज है वो किसी ऐसे टॉपिक्स पे नहीं होना चाहिए, लीगल होना चाहिए। बस यही समझिए दोस्तों कि जो आपका जिस टॉपिक पे आप लिख रहे हैं लीगल होना चाहिए और इस पर कोई मतलब मैनुअल एक्शन ना लिया जा सके। और दूसरा दोस्तों कि ये पेज दूसरे पेज का डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए। जैसे मान लीजिए कोई इस पेज को पहले से ही इस टॉपिक पर लिखा है और आपने उसको कॉपी किया और उठा के इसी में पेस्ट कर दिया, तो किसी का डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए कि पहले से कोई पेज इंडेक्स है उसको आपने जो है कॉपी पेस्ट कर लिया। पेज आपका दोस्तों एकदम यूनिक होना चाहिए। अगर जो मान लीजिए कि आपका और उसका मिलता जुलता है कोई टॉपिक, तो आप उसके लिए कोनिकल का इस्तेमाल कर सकते हैं, सेलेक्ट कोनिकल। अब सही कोनिकल को आप अपने पेज में लगाएँ और उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों जो अगली बात है वो आपके पेज की क्वालिटी दोस्तों इतनी बढ़िया होना चाहिए ताकि जो गूगल है, गूगल इंडेक्सिंग आपको वारंटी दे सके। यानी जितना बढ़िया आप लिखेंगे, जितना बढ़िया पेज की क्वालिटी होगी, जितना बढ़िया कंटेंट होगा, यानी कंटेंट की क्वालिटी आपकी बढ़िया होनी चाहिए ताकि आपको गूगल इंडेक्सिंग की क्वालिटी दे सके। तो यहाँ दोस्तों ये दो तीन बातें थी जो यदि आप करते हैं तो आपको समस्या नहीं आएगी और पेज आपका इंडेक्स होगा। तो इस प्रॉब्लम का सलूशन क्या हो सकता है? इस प्रॉब्लम का सलूशन ये है दोस्तों कि गूगल क्या करता है, गूगल आपके पेज को तो इंडेक्स कर लेता है, लेकिन इंडेक्स करने के कई कारण होते हैं। पेज के आपको इंडेक्स भी कर लेगा और अगर जो क्वालिटी उसकी अच्छी नहीं रही तो उसको जो है इंडेक्स से हटा भी देगा। ऐसा दोस्तों <clears throat> हमारे साथ भी हुआ। मेरा बहुत सारा पेज इंडेक्स था और ऑटोमेटिक कुछ समय बाद ऐसा मुझे दिखाई दिया कि वही पेज फिर इंडेक्स से बाहर हो गया और crawled not index हो गया। तो दोस्तों जो कुछ समस्या आपको दिखाई दे रही है, पहले मैं आपको प्रॉब्लम बता दे रहा हूँ क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं। इस समस्या के पीछे क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं कि ये समस्या आती है।
Crawled currently not index और डुप्लीकेट यूज़र सेलेक्टेड कॉनिकल। अगर ये समस्या पे जो ये आपको नोटिफिकेशन दिखाई देता है URL will be index only certain condition में, इसमें क्या क्या समस्याएँ हो सकती है? तो दोस्तों पहली समस्या जो आपकी हो सकती है वो आपका टॉपिक से रिलेटेड। जैसे मान लीजिए आपने किस टॉपिक पे लिखा, कोई ब्लॉग आप लिखते हैं ब्लॉगर में या फिर वर्डप्रेस में, तो आप किसमें लिखे, किस टॉपिक्स पे लिखे, तो टॉपिक हो सकता है आपके टॉपिक में सही से आपने चुनाव न किया हो, या फिर आपने कोई ऐसा टॉपिक ले लिया हो जिसकी जो है वैल्यू बहुत ही आ, कम हो। उसके बाद दोस्तों दूसरी जो प्रॉब्लम आती है वो टाइटल। मान लीजिए आपने आपने कोई पेज लिखा और उस पेज का आपने सब कुछ कर दिया, लेकिन आपने टाइटल सही से नहीं दिया। अब गूगल को ये तो पता है कि आपके टाइटल के ज़रिए उसने यूआरएल बनाया और उसे गूगल बोट्स के ज़रिए जो है उसको स्कैन किया, crawled किया, तो वो देखेगा क्या कि टाइटल में कुछ लिखा हुआ है और जो आपका कंटेंट है उसका जो मोटो वो कुछ दूसरा है। यानी दोस्तों जब आपका कंटेंट अलग होगा, टाइटल अलग होगा, दोनों मैच नहीं करेगा, तब भी आपको ये समस्या आ सकती है। तीसरी समस्या आपकी क्या हो सकती है, हो सकता है कंटेंट आपने ऐसा लिखा हो कि जिसका कोई मतलब ना लग रहा हो, हो सकता है जो यूजर्स होता है उसे समझ में नहीं आ रहा आपने क्या लिखा है। तो कंटेंट की प्रॉब्लम हो सकती है, टॉपिक की प्रॉब्लम हो सकती है, टाइटल की प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद जो चौथी प्रॉब्लम आती है दोस्तों, स्ट्रक्चर। आपने मान लो कंटेंट तो लिख रखा है, लेकिन आपने उसका स्ट्रक्चर सही, जैसे मान लीजिए कोई भी व्यक्ति अगर जो पढ़ने आपके ब्लॉग पर आता है तो वो ये देखेगा ना कि इसने कितने बढ़िया से उस चीज़ को लिखा है, क्या वो समझाया है, मतलब उसे वो चीज़ समझ में आनी चाहिए। अगर जो वो चीज़ उसे समझ में नहीं आ रही है तो वो तुरंत क्या करेगा, एक बार ऊपर से देखेगा, हाँ इसमें कुछ लिखा हुआ है, अगर जो उसे उसकी ज़रूरत की चीज़ मिली तो ठीक, नहीं तो स्क्रॉल करके उसे तुरंत जो है वापस चला जाएगा। <clears throat> तो वहाँ भी एक समस्या दिखाई देती है। उसके बाद में दोस्तों जो पांचवी प्रॉब्लम मुझे लगी वो है low value content. Low value content का मतलब आपने कंटेंट तो लिखा, आपने एक, एक हज़ार दो हज़ार वर्ड का जो है एक आर्टिकल लिखा, इसमें सब कुछ है, लेकिन उसकी वैल्यू नहीं है। वैल्यू का मतलब दोस्तों ऐसा है, कंटेंट इंटरनेट पे डालने से ही सब कुछ नहीं होता है, उसके सर्चेज भी होने चाहिए। आप <clears throat> किस टॉपिक पे रिलेटेड डाल रहे हो कंटेंट, उसके सर्चेज हो रही हैं कि नहीं हो रहे हैं, क्या हो सकता है यूज़र को कोई इसका वैल्यू मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। अगर जो यूज़र को वैल्यू नहीं मिलेगा तो उस कंटेंट का क्या फ़ायदा। तो कोशिश ये करें कि जो लो वैल्यू के कंटेंट होते हैं, यदि मान लीजिए आप कोई कंटेंट लिखते हैं तो सामने वाले को वैल्यू मिलनी चाहिए। अब वह पढ़ा, उसके बाद में उसे कोई वैल्यू नहीं मिली तो आपके कंटेंट का कोई मतलब ही नहीं है। तो इस प्रकार दोस्तों ये भी एक प्रॉब्लम थी जो मैंने आपको बताई। और जो आपका छठवां प्रॉब्लम है, वो छठवां प्रॉब्लम आपका दोस्तों है not SEO friendly article. अब देखिए दोस्तों, एसईओ फ्रेंडली आर्टिकल्स क्या होते हैं, नॉट एस, अब वो ये एसईओ फ्रेंडली क्यों नहीं हो सकते हैं? जैसे एसईओ फ्रेंडली इसलिए आपके आर्टिकल्स नहीं हो सकते हैं जो इस प्रॉब्लम में आते हैं, वो हो सकता है सर्च रिजल्ट में ना आए हो, या फिर हो सकता हो कोई ऐसे कीवर्ड उसमें ना हो जो सर्च में ना हो। क्योंकि गूगल क्या करता है, हम चाहे जैसे कंटेंट लिख दें, हम चाहे जैसे कंटेंट लिख दें, गूगल उसको अपने ही तरीके से दिखाएगा। तो आपके कंटेंट लिखने का क्या फ़ायदा? फ़ायदा आपको तब मिलेगा जब आप <clears throat> कंटेंट लिखें बढ़िया और गूगल उसको दिखाए लोगों को। गूगल दिखाएगा ही नहीं, जब दिखाएगा नहीं तो एसईओ फ्रेंडली होगा नहीं। यानी दोस्तों जो आप आर्टिकल लिखें वो ऐसा लिखें कि जो एसईओ फ्रेंडली हो, यानी कि लोग, लोगों की ज़रूरत हो, लोगों का सल्यूशन हो। ऐसा नहीं कि आप चाहे जो लिख दें और आपसे कोई मतलब नहीं है, बस आपने पोस्ट कर दिया, बस ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। आपका आर्टिकल ऐसा होना चाहिए जो हेल्पफुल हो। यदि आपके आर्टिकल्स को कोई पढ़ता है सर्च के बाद, आने के बाद, तो उसे ऐसा लगना चाहिए कि हाँ उसकी प्रॉब्लम कुछ हद तक सॉल्व हो गई। तो ये एसईओ फ्रेंडली दोस्तों सर्च में ना आने का कारण है। अगर दोस्तों अगर जो आपका आर्टिकल जो है एसईओ फ्रेंडली नहीं है तो कोशिश करें कि ऐसे आर्टिकल लिखें जो सर्च रिजल्ट में गूगल से दिखाता हो और उस पर थोड़ा सा उस पर कीवर्ड पर रिसर्च कर लें कि क्या ये कीवर्ड पर गूगल आर्टिकल्स दिखाएगा कि नहीं। तो दोस्तों ये सारी समस्या जो मुझे लगा तो मैंने आपको बताया। अब दोस्तों इसके सॉल्यूशंस पे चलते हैं, इसके क्या सॉल्यूशन हो सकता है। तो इसका सॉल्यूशन दोस्तों आप जहाँ तक मुझे लगता है अभी तीन सोल्यूशन हमने ढूंढा है। पहला सोल्यूशन क्या हो सकता है, आप कंटेंट को रिप्लेस कर दें। आप कंटेंट को रिप्लेस करें और उसे मॉडिफाई करें, बेहतर तरीके से उसको यूनिक बनाएं। अगर जो आपका कंटेंट यूनिक होगा तो गूगल को समस्या नहीं होगी कि आपके आर्टिकल को इंडेक्स करे कि ना करे, क्रॉल करे कि ना करे, डुप्लीकेट यूज़र दिखाए, कोई समस्या होगी नहीं। और दूसरी बात दोस्तों, अगर जो आपने उस कंटेंट को रिप्लेस किया और प्रॉपर तरीके से फिर से लिखा, या फिर उसमें बढ़िया आपने एसईओ बनाया, उसको एसईओ से रिलेटेड पॉइंट को ध्यान दे के उसको लिखा, तो भी आपकी समस्याओं का समाधान हो सकता है। और जो तीसरी बात है दोस्तों, टाइटल करेक्ट होना चाहिए। टाइटल मान लीजिए आपने जिससे संबंधित लिखा उससे रिलेटेड ही आपका टाइटल हो और उस पर ही पूरा, ऐसा मान लीजिए दोस्तों जैसे कोई टीचर है, आपको पढ़ाता है, किसी एक टॉपिक पे पढ़ाने आया तो उस टॉपिक से रिलेटेड ही बातें हों, अन्य बातें ना हों। तो इस प्रकार दोस्तों आप करेक्ट टाइटल का यूज करके, कंटेंट को रिप्लेस करके और प्रॉपर तरीके से उसके लिख के आप इस समस्या से समाधान पा सकते हैं। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन कैसे लगी आप लोग ज़रूर बताइएगा। मैंने कोशिश किया है कि ये भी समस्या जिनको भी आ रही है वो ये दूर हो जाए। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे और जो भी बेहतर जानकारी मुझे पता चले मैं आप तक ज़रूर शेयर करूं। धन्यवाद।